Hello and welcome back to everyone. मेरा नाम है Rahul, the Mission Development Academy के इस टारगेट बैच में आप सभी लोगों का स्वागत है। डियर स्टूडेंट्स, जो भी बच्चे Class 9th के अंदर एडमिशन लेना चाहते हैं Sainik School में या फिर नवोदय स्कूल में, इसके अलावा मिलिट्री स्कूल में, उन सभी बच्चों के लिए ये जो टारगेट बैच है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है और इसके साथ-साथ हेल्पफुल भी रहने वाला है। तो चलिए देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले इस टारगेट बैच में अगर आप मुझे डे वन से फॉलो कर रहे हो तो आपको ये चीज पता होगी कि पिछली क्लासेस में हमने क्या पढ़ा था। तो पिछली क्लासेस में हमने किए थे square and square root related question और आज हम डिस्कस करने वाले हैं cube and cube root related complete concept के बारे में बात करने वाले हैं। तो आपको मैं बता दूं कि लास्ट क्लास में हमने देखा था स्क्वायर और स्क्वायर रूट से रिलेटेड से कंप्लीट क्वेश्चंस को हमने देखे थे और आप सभी लोगों ने जो क्वेश्चन मैंने दिया था होमवर्क के लिए वो भी आपने किया, काफी बच्चों ने मुझे भेजा भी, बहुत अच्छा लगा। तो आज हम डिस्कस करते हैं अपने एक नए कॉन्सेप्ट के बारे में, लेकिन उससे पहले आपको मेरे रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे अगर आपको मेरे साथ पढ़ना है। ये बार-बार याद दिलाता हूं क्योंकि पुराने बच्चों को तो ये चीज पता है, जो नए बच्चे हैं उनको मैं बता दूं कि आपको अगर मेरे साथ पढ़ना है ना, नोटबुक और पेन लेकर के बैठना है। दूसरी चीज, आपको पीपीटी के भरोसे नहीं रहना है, आपको क्वेश्चंस को लिखना है, खुद के नोट्स बनाने हैं ताकि रिवीजन के काम आए, अपने छोटे भाई बहन को अपने नोट्स ट्रांसफर कर पाओ। स्क्रीनशॉट लेकर के मोबाइल फोन भरना नहीं है, चीजों को लिखना है और उसी से रिवाइज करना है, अच्छी तरीके से पढ़ना है, बीच में छोड़ करके नहीं जाना है, रिवीजन करना है, क्वेश्चन सॉल्व करने हैं क्लास के बीच में जो दिए जाते हैं। इसके अलावा डेली का होमवर्क, डेली डेली का काम डेली करना सीखो कि आज ये क्लास हुई है, इसके जो होमवर्क है वो मुझे कंप्लीट करने हैं। अगर आप मेंटरशिप से जुड़े हुए तो जो भी आपको चीजें बताई जाती हैं उन सारी चीजों को फॉलो करिए आप। इसके अलावा वीडियो देखते समय कंप्लीटली फोकस रहना है। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो मेंटरशिप का प्रोग्राम लेकर के भी फोकस नहीं रहते। मैं तो कहता हूं कि जैसे ही वीडियो फिनिश हो, खत्म हो, आप देखिए सारे चेक पॉइंट्स को क्लिक करिए कि हाँ वीडियो देखते समय क्या आज मैं कंप्लीटली फोकस था, क्या मैं वीडियो देखते समय किसी और नोटिफिकेशन पे नहीं गया हूं, चेक करिए ना, आपको पता लग जाएगा। और मैं कहता हूं जो इस तरीके से तैयारी करता है ना, उसी बच्चे का सिलेक्शन होता है। इसके अलावा जो भी आपको ट्रैकर सीट दी गई है उसको डेली फील करना है। इसके अलावा अगली क्लास अटेंड करने से पहले पिछली क्लासेस का रिवीजन जरूर करना है। एक मैं रिवीजन कैसे करना है, किस तरीके से याद रखना है, उसके लिए एक अलग से वीडियो बनाऊंगा मैं। खैर, आपको मैंने डे वन में ही बता दिया था यार कि जो सिलेबस है ना वही आपका असली गूगल मैप है। गूगल मैप है। सिलेबस से क्या पता लगता है? सिलेबस से हमें यह पता लगता है कि हम कितने पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं, कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हैं? तो आज हम पढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर सिक्स और जिसका नाम है Cube And Cube Root के कॉन्सेप्ट। देखिए सिलेबस आपके सामने होता है और सिलेबस ही सब कुछ बता देता है आपको कि हाँ आप यहाँ तक पहुँच चुके हो और आपको पता है रेशनल नंबर, ये linear equation, understanding quadrilateral, data handling, square and square roots, यहाँ तक हमने कंप्लीट कर लिए और आज हम सीखने वाले हैं Cube And Cube Root से रिलेटेड कंप्लीट कॉन्सेप्ट सीखने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। अगर आपके पास में नोटबुक और पेन नहीं है ना, सबसे पहले तो जाइए और फटाफट नोटबुक और पेन लेकर के आइए। चीजों को लिखना सीखना होगा आपको। जब तक आप लिखना नहीं सीखेंगे तब तक आप अपनी जिंदगी के अंदर आगे नहीं बढ़ सकते। लिखना तो आपको सीखना पड़ेगा, नोट्स बनाना सीखना पड़ेगा। कल के दिन आप एक ऑफिसर बनते हो, आपको चीज़ों को लिखना होगा, डायरी मेंटेन करनी होगी, जो और रूल्स हैं वो फॉलो करना पड़ेगा। तो Sainik School में जाना चाहते हो ना, रूल्स से आपको बंधे होना होगा। इसीलिए मैं रूल्स आपको डेली बताता हूँ। ये आपके रूल्स हैं, वो आपको दिमाग में फिट होना चाहिए, चाहे किसी से भी आप पढ़ो, वो आपके दिमाग में फिट होने चाहिए रूल्स। और बहुत सारे बच्चों को अच्छा लगता है कि सर हाँ आप हमें रूल्स में बताते हैं ऐसे पढ़ना है। सबसे पहली चीज़ कॉपी के अंदर नोट डाउन करिए क्यूब्स। क्यूब का क्या मतलब होता है? बहुत सिंपल सा मतलब है क्यूब का। वन का क्यूब क्या है? वन। वन का क्यूब का मतलब होता है वन का थ्री टाइम मल्टीप्लीकेशन, जिसको हम घन कहते हैं। अब इसी तरीके से टू का क्यूब का मतलब क्या हुआ? Two into two into two, two two ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, यानी कि एट होगा। इसी तरीके से थ्री की अगर हम बात करते हैं तो three multiplied by three multiplied by three, three three ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। इसी तरीके से आपको पूरे क्यूब्स याद रखने हैं। तो ये सारा आपको कॉपी के अंदर, अपनी नोटबुक के अंदर लिखना है। अभी भी चले जाइए, मैं कहता हूँ जिन लोगों ने नहीं लिया है ना, नहीं लेकर के बैठते हैं, यूँ यूँ ही हवा में वीडियो को उड़ाते हैं, फास्ट फॉरवर्ड करते रहते हैं। आपको मैं याद दिलाता हूँ, आप लोगों का सिलेक्शन तभी होगा जब आप मेरे रूल्स फॉलो करोगे। तो ये सारी चीजें, वन, टू का क्यूब एट, थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन, फोर का सिक्सटी फोर। इसी तरीके से जब मैंने स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट के कॉन्सेप्ट पढ़ाए थे ना, आपको बताया था ये याद रखना होगा आपको। ये आपको हेल्प करते हैं जब आप क्वेश्चन करते हो, वहाँ पे आपको मदद मिलती है क्वेश्चन सॉल्व करने में। इसके अलावा फाइव का वन ट्वेंटी फाइव, सिक्स का टू हंड्रेड सिक्सटीन, सेवन का थ्री फोर्टी थ्री, इसके अलावा एट का फाइव हंड्रेड ट्वेल्व, नाइन का सेवन ट्वेंटी नाइन, टेन का वन थाउजेंड, इलेवन का वन थ्री थ्री वन, ट्वेल्व का वन सेवन टू एट, इसके अलावा थर्टीन का वो टू वन नाइन सेवन, फोर्टीन का जो है वो टू सेवन डबल फोर है, फिफ्टीन का डबल थ्री सेवन फाइव, सिक्सटीन का four zero nine six, four nine one three seventeen का होता है, Five eight three two eighteen का होता है, इसके अलावा six eight five nine nineteen का होगा, ट्वेंटी का होगा एट थाउज़ेंड। इसी तरीके से ट्वेंटी वन का nine two six one, twenty two का one zero six four eight, twenty three का। अगर आप ट्वेंटी तक भी याद कर लेते हो तो सफिशियंट है, बट आप लिख लो थर्टी तक, यहाँ पे पूरी स्लाइड में थर्टी तक हमने लिख रखा है। और ट्वेंटी थ्री का है one two one two six one seven, one two six one seven. और ट्वेंटी फोर का है one three two eight four, twenty five का है one fifty six two two five. इसी तरीके से ट्वेंटी सिक्स का है one seven five seven six. इसके अलावा ट्वेंटी सेवन का one nine six eight three, twenty eight two one nine five two, twenty nine two four three eight nine और थर्टी का ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। तो ये तो Cube Root है, मल्टीप्लाई करके निकालना है, आ जाएगा। लेकिन अगर आप ट्वेंटी तक याद कर लेते हो तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है जब आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे। तो क्यूब का आपको आइडिया लग गया कि क्यूब का एक्चुअल में मतलब क्या होता है। पता है क्या हुआ, एक दिन आ, किसी बच्चे ने मुझे मैसेज किया हुआ था और बोला सर कि आप डेली हर एक स्लाइड में रूल्स क्यों बताते हैं, रूल्स क्यों बताते हैं। देखिए एक बार क्या होता है ना, आप कुछ इस चीज को कुछ इस तरीके से समझ सकते हो कि एक बार क्या हुआ कि एक चिड़िया थी और वो चिड़िया क्या करती थी, तिनका उठाती थी और अपना घोंसला बनाने के लिए, अपना घर बनाने के लिए वो तिनका तिनका इकट्ठा करती थी। और एक बहुत ही दुष्ट आदमी था जो डेली उस रास्ते से जाता था। वो देखता था यार कि चिड़िया ने थोड़ा बहुत घोंसला इकट्ठा कर लिया है बनाने के लिए अपने जो भी हैं, वो क्या करती थी, तिनका उठाती थी घोंसला बनाने के लिए। तो वो देखता था कि थोड़ा बहुत बन गया, तो वो क्या करता था, एक पत्थर का टुकड़ा लेता था और उस पर मारता था, पूरा वो बिखर के अलग हो जाता था। और ये सिलसिला लगातार चलता है, चिड़िया फिर से काम करती है और वो दुष्ट आदमी फिर से वो काम करता है। अब ये कुछ इस तरीके से हो जाता है कि बार बार चिड़िया बनाती है, बार बार वो दुष्ट आदमी क्या करता है, उस पर पत्थर मारता है। तो एक दिन वो परेशान हो जाता है, दुष्ट आदमी छोड़ देता है, बोलता है यार छोड़ो। फिर वो क्या करती है, चिड़िया का घोंसला बन करके तैयार होता है और फिर चिड़िया उसमें अपने बच्चों को जन्म देती है, अंडे देती है और बच्चे बच्चे को जन्म देती है और फिर बच्चे उसमें से उड़ते हुए निकलते हैं। तो वो जो दुष्ट आदमी था वापस से जा रहा था, कहता मैंने इतनी बार तुम्हारा नुकसान किया फिर भी तुम लगे रहे उस काम में। तो वो कहती है कि आप अपना काम कर रहे थे और मैं अपना काम कर रहा था, तो मैं अपना काम कर रहा हूं, आप अपना काम करिए जो भी आपको लगता है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि हाँ मैं ये रूल्स फॉलो कर रहा हूं तो करिए, और नहीं करेंगे तो मेरा कुछ भी नहीं होगा। अगर एक बच्चा भी फॉलो करेगा, एक बच्चा भी अगर फॉलो करेगा तो उतनी ही डेडिकेशन से मैं वीडियो बनाऊंगा, उतनी ही डेडिकेशन से मैं पढ़ाने वाला हूं।
मेरे लिए एक हो या सौ बराबर है। चलिए Cube Root के बारे में बात करते हैं। Cube Root का एक्चुअल मतलब क्या होता है सबसे पहले तो वो समझते हैं। वन का Cube Root तो वन होगा, एट का टू होगा, ट्वेंटी सेवन का थ्री होगा, सिक्सटी, सिक्सटी फोर का फोर होगा, वन ट्वेंटी फाइव का फाइव होगा, टू हंड्रेड सिक्सटीन का सिक्स होगा, थ्री फोर थ्री का सेवन होगा, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व का एट, सेवन ट्वेंटी नाइन का नाइन और वन थाउजेंड का टेन। तो कुछ इस तरीके से ये सारी चीजें होने वाली हैं। तो ये तो हमने बात की है Cube Root के बारे में। अच्छा, ये आता कैसे है Cube Root? देखिए Cube Root के शॉर्टकट ट्रिक्स भी हैं, बट मैं आपको बता देता हूँ कि Cube Root एक्चुअल में कैसे आता है। मान लीजिए कोई नंबर दिया हुआ है हमारे पास में, 512 को ही ले लेते हैं। चलिए यही नंबर ले लेते हैं, 512 को ले लेते हैं, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले 512 लेते हैं। अब इसका मुझे Cube Root फाइंड आउट करना है, तो पहला तरीका हम फैक्टराइजेशन मेथड से इसको सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए फैक्टराइजेशन मेथड से हम सॉल्व कर लेते हैं। अगर हम टू से करते हैं तो टू टू ज़ा फोर, टू फाइव ज़ा टेन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। फिर अगर हम टू से करते हैं, टू वन ज़ा टू, करेक्ट, और टू टू ज़ा फोर, टू एट ज़ा सिक्सटीन। फिर हम टू से करते हैं, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फोर ज़ा एट, फिर टू से करते हैं तो टू थ्री ज़ा सिक्स, थर्टी टू आ जाएगा यहाँ पे। और इसी तरीके से अगर हम टू से करते हैं तो ये सिक्सटीन होगा, और टू से अगर हम कर देते हैं तो एटीन होगा, और टू से करते हैं तो नाइन होगा, और फिर थ्री से करते हैं तो, अ, थ्री होगा, और फिर थ्री से करते हैं तो ये क्या होगा, ये वन होगा, करेक्ट। तो यहाँ पे, अ, आपको देखना पड़ेगा क्या मैंने कहीं गलती करी है क्या। यहाँ पे टू एट या सिक्सटीन हो गया यार, गलत हो गया यहाँ पे, यहाँ से गलती हो गई है, करेक्ट। टू एट या सिक्सटीन होता है, और फिर टू से करेंगे तो टू, टू फोर ज़ा एट, फिर टू से करेंगे टू, फिर टू से करेंगे तो वन। अब यहाँ पे देखिए पेयर कितना बन रहा है, तीन तीन के पेयर बनाइए, तीन तीन का पेयर बना, यानी कि ये इसका Cube Root क्या हो जाएगा, two multiplied by two multiplied by two, two two ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, तो इसका आंसर क्या होगा एट। यानी कि जो Cube Root है उसको हम ऐसा लिखते हैं 512 का Cube Root. अगर हम स्क्वायर रूट की बात करते हैं तो यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखते, या तो आप टू लिख सकते हो। तो थ्री का मतलब थ्री थ्री के पेयर आपको बनाने हैं, तो थ्री थ्री के पेयर बनाओगे तो ये तीन, अ, जो डिजिट्स हैं वो बाहर आ जाएँगे, यानी कि कुछ इस तरीके से होगा। ये one two three four five six seven eight nine, तो नाइन टाइम्स है, टू हो गया, three four five six seven eight and nine, तो ये पेयर बना, ये पेयर बना और ये पेयर बना, तीनों का मल्टीप्लाई करेंगे एट आएगा, तो एट हो गया Cube Root. अच्छा, इस Cube Root के लिए आपको यूनिट डिजिट के बारे में भी पता होना चाहिए, यूनिट, अ, डिजिट का कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए। तो यूनिट डिजिट के कॉन्सेप्ट के लिए मैं आपको बता देता हूं कि यूनिट डिजिट का कॉन्सेप्ट आप किस तरीके से फाइंड आउट कर सकते हो और वहां से भी आप इस, इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो।
इसको कॉपी में लिखो, एक एग्जांपल मैंने बता दिया कि Cube Root को कैसे फाइंड आउट करना है फैक्टराइजेशन मेथड के थ्रू। तो ये हो गया हमारा Cube Root, करेक्ट, 512 का। और यही एग्जाम्पल भी मैंने यहाँ पे दिया हुआ है इस स्लाइड के अंदर, और इसका आंसर क्या आया है, 8 आया हुआ है, इसका आंसर 8 आया हुआ है, करेक्ट। अब हम कुछ कॉन्सेप्ट सीखेंगे कि फास्ट कैसे करना। देखिए मल्टीप्लिकेशन में फास्ट ट्रिक्स मैंने आपको बताई थी, और बहुत सारे लोगों को ये डिवाइड वाला मेथड भी सीखना है। तो ये देखिए पेयर बने हुए हैं तीन तीन के, ये तीन का पेयर बना, ये तीन का पेयर, ये तीन का पेयर, ये तीन और ये एट आया। यही मैंने बताया आपको कि कैसे हमने फाइंड आउट किया है। Cube Root निकालने का कुछ तरीका हम सीखते हैं कि इसका Cube Root कैसे हम फाइंड आउट करेंगे। चलिए एक नंबर है, आप इसको फाइंड आउट करके बताइए। सेवन फोर जीरो एट एट, ये विजिबल नहीं हो रहा होगा आई होप, मेरे को लग रहा है। सेवन फोर, ये नंबर दिया हुआ है seven four zero eight eight, seven four, seven four zero eight eight, इसका हमें Cube Root फाइंड आउट करना है। सबसे पहले तो मैंने 512 का बताया, आपको क्या करना है, इसको फैक्टराइजेशन मेथड से ही बताना है कि क्या होने वाला है। फैक्टराइजेशन मेथड से ही बताइए कि क्या होगा इसका आंसर। क्वेश्चन आपके लिए मैं दे रहा हूं 74088। सबसे पहले तो फैक्टर फाइंड आउट करिए, 74088 का फैक्टर फाइंड आउट करिए सबसे पहले तो। सबसे पहला काम है आपको फैक्टर फाइंड आउट करना। जब आप फैक्टर फाइंड आउट करना सीखेंगे तो आपको चीज़ें समझ आएगी। जब आप इसको डिवाइड करोगे तो आपके पास में नंबर क्या होगा, सबसे पहले तो 2 से डिवाइड करोगे तो ये हो जाएगा 37044। फिर से आप डिवाइड करोगे 2 से तो होगा 18522। इसके अलावा फिर से आप डिवाइड करोगे 2 से तो 9201। अब ये 2 से डिवाइड नहीं होगा, अब ये 3 से होगा, तो 3 थ्री ज़ा नाइन, फिर 0, फिर 8 और 7। फिर से आप 3 से करोगे तो 1029, फिर से आप 3 से अगर करते हो तो ये हो जाएगा 343, फिर आप 7 से करोगे 49 होगा, और फिर आप 7 से करोगे तो 7 होगा, और फिर आप 7 से करोगे तो 1 होगा। यानी कि ये जो चीज़ें हैं, ये जो चीज़ें हैं, इसमें देखिए ये 3 का पेयर बना, फिर ये 3 का पेयर बना, फिर ये 7 का पेयर बना, यानी कि एक 2 का पेयर बना है 3 में, और एक 3 का बना है, और एक 7 का बना है। 3 टू जा 6 और 6 7 जा 42, तो 42 का ये जो क्यूब है वो 74088 है। 42 का क्या है, क्यूब है, करेक्ट। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए Cube Root से रिलेटेड कि कैसे आप, आप इसको Cube Root फाइंड आउट कर सकते हो।
करेक्ट। चलिए, बहुत सारे लोग आ, कहते हैं कि सर क्यूब निकालने के और क्या-क्या तरीके हो सकते हैं। देखिए, क्यूब निकालने के सबके अपने अपने तरीके हैं, सब अपने अपने तरीके से चीज़ों को करते हैं। और एक ये शॉर्टकट तरीका है, उसको भी हम देख सकते हैं कि परफेक्ट क्यूब कब बनेगा, जब तीन तीन के पेयर आपके कंप्लीट होंगे। वन थ्री एट टू फोर एक क्वेश्चन है, इसको करिए और फिर चेक करिए कि क्या आंसर है। One three one three eight two four, eight two four, इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए, इसका Cube Root फाइंड आउट करिए और मुझे बताइए कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए आप लोग। ओके, अब इसके मेथड्स भी हम सीखने वाले हैं कि कैसे हम फाइंड आउट कर सकते हैं। एक पॉइंट का भी बताऊंगा, वो पॉइंट वाले में दिक्कत करते हैं बच्चे बहुत। अब जैसे मान लीजिए मैंने पूछा वन पॉइंट फाइव का क्यूब क्या होगा। अच्छा, अगर मैं पूछूं आपसे कि फिफ्टीन का क्यूब क्या होगा, तो आपको फिफ्टीन का क्यूब पता होना चाहिए, और नहीं है तो फिर आप मल्टीप्लाई करोगे, वहां पे आपका टाइम जाएगा, आंसर तो आएगा लेकिन टाइम जाएगा। तो देखिए फिफ्टीन का क्यूब होता है three three seven five, three three seven five, लेकिन पॉइंट कहाँ लगेगा, वन डिजिट पे लगा हुआ है, तो one point five multiplied by one point five multiplied by one point five, यानी कि थ्री डिजिट से ठीक पहले इसका आंसर ये होगा three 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 point three seven five. आगे बढ़ते हैं और चीज़ों को हम समझने की कोशिश करते हैं। इसी तरीके से मान लीजिए कोई एक ऐसा नंबर दिया हुआ है जैसे कि zero point zero zero eight और इसका Cube Root हमसे पूछा है, zero point zero zero eight लिखा हुआ है, तो इसका Cube Root पूछेंगे तो क्या होगा। देखिए सबसे पहली बात, तीन का पेयर बनाओगे तो एक डिजिट के ठीक पहले पॉइंट लग जाएगा, यानी कि जीरो पॉइंट एट जो होगा वो इसका आंसर होगा। अगर आपको, सॉरी जीरो पॉइंट एट नहीं बोल रहा हूँ, जीरो पॉइंट टू होगा, टू का क्यूब है तो जीरो पॉइंट टू इसका आंसर होगा। ऐसे समझ नहीं आ रहा तो आप ऐसा भी कर सकते हो, एट, ये क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है, एट अपॉन वन थाउजेंड कर लो, तो एट किसका Cube Root है, एट है टू का, और वन थाउजेंड किसका है, टेन का, इसको पॉइंट में करोगे जीरो पॉइंट टू होगा। तो इस तरीके से भी आंसर्स को फाइंड आउट किया जा सकता है, ऐसे भी क्वेश्चंस के आंसर्स आते हैं।
आगे बढ़ते हैं। ये तो मैंने बता दिया आपको पॉइंट से रिलेटेड कोई डाउट ना रहे। जब हम क्वेश्चन करें तो आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। देखो, अगर मैंने बोला याद करना है तो Cube Root याद करना है, बिना याद किए आपको चीजें नहीं बनने वाली। अगर आपने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है तो चलिए इसके आंसर्स के बारे में हम बात कर लेते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर ये होगा, 24 का ये क्यूब है, one three one three eight two four. आप मुझे बताओ इसका आंसर 12167, इसका आंसर क्या होगा? One two one, one two one six seven, इसका आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। देखिए बहुत सिंपल है, इसका एक शॉर्टकट ट्रिक्स भी है, उसके थ्रू भी हम आंसर्स को फाइंड आउट कर सकते हैं, उसके थ्रू भी हम आंसर को फाइंड आउट कर सकते हैं, एक शॉर्टकट तरीका भी है, ध्यान से देखिएगा। आपको सबसे पहले इस ट्रिक का यूज करने के लिए, जैसे हमने स्क्वायर रूट में किया था वैसे ही हम Cube Root में करेंगे, और ये काम करेगा कब, जब नंबर हमारा परफेक्ट क्यूब होगा। जब नंबर हमारा परफेक्ट क्यूब होगा तो ही ये ट्रिक काम करने वाली है। उससे पहले कुछ चीजें आपको पता होनी चाहिए, इस ट्रिक को सीखने से पहले कुछ चीजें पता होनी चाहिए। अब ध्यान से देखना कि कैसे आपका आंसर आने वाला है। सबसे पहले तो वन का जो क्यूब होता है ना, वो वन का होता है यूनिट डिजिट। टू का क्या होता है, टू का एट होता है। अब अगर जैसे ही हम थ्री की बात करते हैं तो थ्री का जो क्यूब होता है वो क्या होता है आपको पता होना चाहिए। थ्री थ्री जे नाइन, नाइन थ्री जे ट्वेंटी सेवन होता है, तो ट्वेंटी सेवन होता है, इसका मतलब यूनिट डिजिट उसकी सेवन होगी। केवल हम यूनिट डिजिट लिख रहे हैं, केवल और केवल हम क्या लिख रहे हैं, यूनिट डिजिट लिख रहे हैं, केवल और केवल हम यूनिट डिजिट के बारे में बात कर रहे हैं। अगर हम फोर की बात करते हैं, अगर हम फोर की बात करते हैं तो फोर में क्या आएगा आपका, फोर में फोर आता है। फाइव में क्या आता है, फाइव में फाइव आता है। सिक्स में क्या आता है, सिक्स में सिक्स आता है। अगर हम सेवन की बात करते हैं, फिर से देखिए, अगर हम सेवन की बात करते हैं तो सेवन में सेवन में थ्री आता है, सेवन में क्या आता है, सेवन में थ्री आता है, सेवन में थ्री आता है, एट में टू आता है और नाइन में वन आता है। ये है आपके यूनिट डिजिट क्यूब करने पर। वन का क्यूब वन होगा लास्ट डिजिट। अगर आपको आती हैं सारी चीजें तो ही आप फास्ट वे में क्यूब निकाल पाओगे, अगर वो परफेक्ट क्यूब होगा तो। फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल लेते हैं किसी दूसरे नंबर का, तो आपको आइडिया लग जाएगा कि क्या है। चलिए देखिए, एक मैं नंबर लेता हूं आपको समझाने के लिए, one two one six seven, और यहां पे क्यूब है। क्यूब में क्या होता है, थ्री थ्री का सबसे पहले पेयर बनाना होता है। यहां पे लास्ट डिजिट में सेवन है, सेवन किसमें आ रहा है, लास्ट डिजिट में सेवन यहां पे आ रहा है, सेवन जो आ रहा है सेवन जो आ रहा है वो लास्ट डिजिट का सेवन, यूनिट डिजिट का किस पे आ रहा है? थ्री पे आ रहा है। मतलब एक चीज तो कंफर्म है कि इसकी जो लास्ट डिजिट होने वाली है वो थ्री होने वाली है। लास्ट जो डिजिट होने वाली है वो थ्री होने वाली है। इस नंबर से अब हमें कोई मतलब नहीं है। ट्वेल्व। अब क्यूब के फॉर्मेट में टेबल पढ़नी है। पहले हम स्क्वायर के फॉर्मेट में टेबल पढ़ते थे, यहाँ पे क्यूब के फॉर्मेट में टेबल पढ़ेंगे। और सबसे अच्छी बात है कोई नंबर का रिपीटेशन नहीं है कि भैया सेवन दो में आ रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। एक ही डिजिट होगी, सिंगल डिजिट लास्ट, हमें क्लियर कट पता है यहाँ पे। तो क्यूब के फॉर्मेट में टेबल पढ़ना है, और क्यूब के फॉर्मेट में टेबल पढ़ने का मतलब होता है कि वन का क्यूब वन, टू का क्यूब एट, थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन, जो कि इस ट्वेल्व से ज्यादा हो रहा है, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? टू लिखेंगे। आप देख लेना ट्वेंटी थ्री का ही ये क्यूब है, ट्वेंटी थ्री का ही क्या है वो क्यूब है। ट्वेंटी थ्री में ट्वेंटी थ्री का मल्टीप्लाई करोगे या ट्वेंटी थ्री में ट्वेंटी थ्री का, ट्वेंटी थ्री का जो स्क्वायर होता है वो फाइव ट्वेंटी नाइन होता है। फाइव ट्वेंटी नाइन में ट्वेंटी थ्री का मल्टीप्लीकेशन करके आप ये चेकआउट कर सकते हो कि क्या इसका आंसर सही आया है या फिर नहीं आया है। वन टू वन सिक्स सेवन। एक और नंबर देता हूं, वो आप खुद सॉल्व करेंगे। एक बार और समझा देता हूं मैं इस नंबर को जो यहाँ पे एग्जांपल लिखा हुआ है आपकी स्लाइड पे। एग्जांपल में लिखा हुआ है कि one seven five, one seven five six one six, कुछ बड़ा नंबर है, कोई दिक्कत नहीं, इसको हम सॉल्व कर सकते हैं। तो लास्ट में सिक्स है यानी कि सिक्स आएगा, ये तो कंफर्म है। बट वन सेवन फाइव है तो फाइव का जो क्यूब होता है वन ट्वेंटी फाइव होता है, सिक्स का टू हंड्रेड सिक्सटीन होता है, सिक्स का टू हंड्रेड सिक्सटीन इससे ज्यादा हो रहा है यानी कि फाइव, फिफ्टी सिक्स इसका करेक्ट आंसर होगा। Fifty six is the right answer. इसी तरीके से, इसी तरीके से अगर मैं आपसे पूछूं, अगर इसी तरीके से मैं आपसे पूछूं कि अच्छा आप मुझे बताओ एक ऐसे नंबर का क्यूब जैसे कि one five, one five six two five, one five six two five, बताइए इसका क्या होगा? फाइव, अब यहां पे क्या होगा? थ्री का तो ट्वेंटी सेवन होगा, टू ट्वेंटी फाइव है इसका करेक्ट आंसर। Cube root निकालने का सबसे आसान तरीका यही है, अगर वो परफेक्ट क्यूब रहता है तब, तब जाकर के हम चीज़ों को सॉल्व कर सकते हैं। प्रैक्टिस के क्वेश्चंस मैं आपको देना चाहूँगा ताकि Cube Root की आप प्रैक्टिस कर पाओगे अच्छी तरीके से, और फिर उसके बाद आप चीज़ों को अच्छी तरीके से सोच पाओगे, समझ पाओगे कि हाँ चीज़ें किस तरीके से काम करती हैं। और ये हमें कब पता लगता है? जब हम चीज़ों को करते हैं, सीखते हैं, समझते हैं, तो ही हमें आइडिया लग पाता है कि हाँ किस तरीके से चीज़ें काम कर रही हैं।
तो प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस मिल जाएंगे आपको, यहाँ पे क्वेश्चंस नहीं दिए हुए हैं तो मैं आपको दे देता हूँ, मेंटरशिप प्रोग्राम का है। ओके, प्रैक्टिस के लिए कुछ क्वेश्चंस ले लो ताकि आपको आइडिया लग जाएगा कि क्या होगा इसका परफेक्ट आंसर। क्लियर है? चलिए मैं प्रैक्टिस के लिए कुछ क्वेश्चन दे रहा हूँ और ये क्वेश्चन आपको करना भी है। पांच क्वेश्चन दे देता हूँ, वन टू, Cube Root निकालने का दे देता हूँ मैं। क्यूब तो आप मल्टीप्लाई करके फाइंड आउट कर लोगे, तो पांच क्वेश्चन ये लिख लो और ताकि आपको आइडिया रहे कि हाँ कि आ, क्या होने वाला है। और कुछ ऐसे नंबर दूंगा ना जो रिपीट होते रहते हैं तो आपको आइडिया लग जाएगा। Three hundred seven six three, इसके अलावा two five zero zero four seven, eight two zero six four seven one, ज़्यादा बड़ा नंबर हो गया, चलो कोई बात नहीं, करना इसको भी। एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, ज़्यादा ये नंबर गलत है, परफेक्ट क्यूब नहीं है ये नंबर। आप लो seven five three five seven one. इसके अलावा एक और नंबर मैं आपको दे देता हूँ ताकि आपको पता रहे, three five nine three seven. एक और नंबर ले लो आप, one one seven one one seven six four nine, one one seven six four nine. ये क्वेश्चन उन बच्चों के लिए है जो यूट्यूब पे देख रहे हैं, कमेंट करके मुझे आंसर बताएंगे। Answer number one two three four comment करना है, मैं मेरे को पता लगेगा कि हाँ सच में जो कमेंट करते हैं बच्चे वो सच में जेन्युइनली मुझे फॉलो कर रहा है, इससे पता लग जाएगा मुझे कि। और कमेंट करना और ये भी बताना है कि आप किस सिटी से मुझे देख रहे हो, किस शहर से आप मुझे देख रहे हो, ये भी कमेंट करना आप। और इसके अलावा जो भी बच्चे हमारे मेंटरशिप प्रोग्राम से जुड़ना चाहते हैं उसमें प्रैक्टिस के लिए आपको वर्कआउट दी, वर्कशीट आपको दी जाती है। और आपको पता है बहुत अच्छी तरीके से कि हमने रेशनल नंबर ये सारे कॉन्सेप्ट हमने पढ़ लिए हैं और Cube And Cube Root का कॉन्सेप्ट आज हमने पढ़ा है। इसके आगे कंपेयरिंग क्वांटिटीज पढ़ेंगे। ये आपकी ट्रैकिंग सीट है, आपको फिल करना है, जितना भी आपने कंप्लीट कर लिया उसको फिल करते जाना है। और बहुत अच्छा रहता है, मैंने आपको पहले ही बताया है कि इसको तीन पार्ट्स में कर लो, इसके आगे टेबल बना लो, एक कंप्लीट करने का, एक एक कंप्लीट करने का, एक लर्न यानी कि एक रिवीजन करने का और एक रिवीजन करने का। कंप्लीट हो गया, फिर दूसरी बार लर्न सीख गए तो टिक कर देना, एक बार कंप्लीट करने पे टिक करना है, एक बार लर्न करने पे टिक करना है, तीसरी बार रिवीजन करने पे टिक करना है। और इसके बाद जैसे ही आपका मैथ्स का कोर्स कंप्लीट हो जाता है तो हम करने वाले हैं पीवाईक्यू, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करेंगे, पिछले पाँच सालों के, सात सालों के मैथ्स रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो सारा करेंगे हम, और इसके साथ साथ में दूसरे सब्जेक्ट्स भी करेंगे। तो इस तरीके से हम अपनी प्रिपरेशन को करते हैं। मेंटरशिप प्रोग्राम से आप हमारे साथ में जुड़ सकते हैं। जरूरी नहीं है कि आप मेंटरशिप प्रोग्राम में जुड़ने के लिए आ, आ, केवल आ, ये एलिजिबिलिटी नहीं है कि केवल आप तैयारी कर रहे हो Sainik School की, नहीं है, कोई भी जुड़ सकता है हमारे साथ, बोर्ड एग्जाम्स के लिए भी जुड़ सकता है। इसके अलावा जो मिलिट्री स्कूल, Sainik School या नवोदय स्कूल, जो भी जिसकी भी वो प्रिपरेशन कर रहा है उसके अकॉर्डिंग हम उसका सिलेबस का एनालिसिस करवाते हैं। वीकली टेस्ट, डाउट क्लियर होता है और डेली आपको टास्क दिए जाते हैं, फोकस कैसे रहना है ऑल द टाइम प्रिपरेशन के टाइम पे पूरी थ्रू आउट द प्रिपरेशन कैसे फोकस रखना है उसके बारे में भी बात करते हैं। कुछ एक्सक्लूसिव आपको जानकारियाँ और दी जाती हैं। वीकली रैंक, आप एक ऐसे एटमॉस्फेयर में रहते हैं जहां आपको पता लगता है कि आपने कितनी पढ़ाई की है और किस तरीके से आपकी प्रिपरेशन चल रही है, टेस्ट से ये पता लगता है। तो ये सारी चीज़ें हम प्रोवाइड कराते हैं। ज़्यादा डिटेल के लिए आप यहाँ पे कॉल करके जानकारी ले सकते हैं मेंटरशिप के बारे में। सो आई होप कि चीज़ें आपको समझ आ गई होगी। मिलते हैं हम अब अगली वीडियो में। So thank you so much and thanks for giving your precious time at the last. God bless you. Thank you so much.